पूरी दुनिया में सिकल, सेल, एनीमिया के जितने मामले होते हैं उन में से आधे, 50 प्रतिशत अकेले हमारे देश में होते हैं लेकिन दुर्भाग्य की बात है कि पिछले सत्तर सालों में कभी इसकी चिन्ता नहीं हुई इससे निपट्डे के लिए कोई ठोस प्लान नहीं बनाया गया इससे प्रभावित जादातर लोग आधिवासी समाज के थे आधिवासी समाज के प्रति बेरुखी के चलते पहले की सरकारों के लिए ये कोई मुद्दा ही नहीं था लेकिन आधिवासी समाज की इस सबसे बड़ी चुनोती को हल करने का बिड़ा अब भाज़पा की सरकार ने हमारी सरकार ने उठाया है जब मैं गुजरात का मुक्य मंत्री बना उसके बाद भी मैंने वहाँ इस से जुड़े कई अभियान शुरू किये जब प्रदान मत्री बनने के बाद मैं जपान की आता पर गया तो मैंने वहाँ नॉबेल पुरसकार जीतने वाले एक वैग्यानिक से मुझे पता चला था कि वह वैग्यानिक सिकल सेल बिमारी पर बहुत रिसर्च कर चुके हैं मैंने उस जपानी वैग्यानिक से भी सिकल सेल एनिमिया के इलाज में मदद मांगी थी